Supreme court ने शुक्रवार यानी बारह मार्च को उन्नीस सौ इक्यानवे के पूजा स्थल अधिनियम की वैधता को चुनौती देने वाली याचिका पर सुनवाई करने का फैसला किया है। याचिका में कहा गया है कि ये कानून मनमाना और अतार्किक है, क्योंकि उन्नीस सौ इक्यानवे का ये कानून कहता है कि देश में सभी धार्मिक स्थलों की स्थिति वैसी ही रहेगी जो पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को थी। मुख्य न्यायाधीश S A Bobde, justice S A Bopanna और जस्टिस वी राम सुब्रमण्यम की पीठ ने बीजेपी नेता और वकील अश्विनी कुमार उपाध्याय की इस याचिका पर परीक्षण करने का फैसला लेते हुए केंद्र सरकार को नोटिस जारी किया है। याचिका में दावा किया गया है कि यह कानून हिंदू, सिख, बौद्ध और जैन समुदाय को अपने उन पवित्र स्थलों पर दावा करने से रोकता है जिनकी जगह पर जबरन मस्जिद, दरगाह या चर्च बना दिए गए थे। यह न सिर्फ न्याय पाने के मौलिक अधिकार का हनन है, बल्कि धार्मिक आधार पर भी भेदभाव है। बता दें कि ग्यारह जुलाई उन्नीस सौ इक्यानवे में जब पूजा स्थल अधिनियम बना तब अयोध्या से जुड़ा मुकदमा पहले से अदालत में लंबित था, इसलिए अयोध्या मामले को कानून के दायरे से बाहर रखा गया था। हालांकि काशी, Mathura समेत बाकी सभी धार्मिक स्थलों के लिए कह दिया गया कि उनकी स्थिति नहीं बदल सकती।
उन्नीस सौ इक्यानवे में कांग्रेस की सरकार ने एक कानून बनाया और कानून बना के गजनी, गोरी, बाबर, हुमायूं, अकबर, औरंगजेब के द्वारा तोड़े गए सभी मंदिरों को लीगलाइज कर दिया। जितने भी मंदिर तोड़े गए, चाहे जैन मंदिर तोड़े गए या बौद्ध मंदिर तोड़े गए, सिख मंदिर तोड़े गए, हिंदू मंदिर तोड़े गए, और उन मंदिरों पर तोड़ के जो मस्जिद बनाई गई थी उन सभी मस्जिदों को कांग्रेस ने लीगलाइज कर दिया। सरकार का काम गैर कानूनी कार्य को, इलीगल कार्य को लीगलाइज करना नहीं होता, लेकिन कांग्रेस ने वो किया है। इसीलिए मैंने उस कानून को चुनौती दिया है Supreme Court में।
याचिकाकर्ता उपाध्याय ने इस कानून की धारा दो, तीन और चार को चुनौती दी है और उसे असंवैधानिक घोषित करने की गुहार लगाई है। संसद ने इस तरह कानून बनाकर विदेशी आक्रांताओं की तरफ से किए गए अन्याय को मान्यता दी है। सरकार को यह हक नहीं है कि किसी को कोर्ट का दरवाजा खटखटाने के लिए संवैधानिक अधिकार से वंचित रखा जाए। Supreme Court द्वारा इस मामले का परीक्षण करना इस मायने में महत्वपूर्ण है क्योंकि काशी में भगवान शिव के मंदिर और Mathura में भगवान कृष्ण की जन्मभूमि के दावे की बातें उठ रही हैं। Mathura की अदालत ने तो इस संबंध में दायर सूट पर विचार करने का निर्णय भी लिया है। याचिकाकर्ता उपाध्याय ने इस कानून की धारा दो, तीन और चार को चुनौती दी है और उसे असंवैधानिक घोषित करने की मुहर लगाई है।
ये जो कानून बना उन्नीस सौ इक्यानवे में, इसमें अयोध्या को कानून के दायरे से बाहर रखा गया, लेकिन Mathura को इस कानून के दायरे में रखा गया। कहने का मतलब कि Mathura के मामले में आप कोर्ट जा ही नहीं सकते, आप भद्रकाली के मामले में अदालत जा ही नहीं सकते।
सरकार का कार्य कोर्ट का दरवाजा बंद नहीं करना है, लेकिन सरकार ने हिंदू, जैन, बौद्ध और सिख को अदालत के दरवाजे पे पहुंचने से रोक दिया है। इसीलिए मैंने इस कानून को चुनौती दिया है।
बता दें कि पिछले साल इसी मुद्दे पर विश्व भद्र पुजारी पुरोहित महासंघ नामक संस्था ने याचिका दाखिल की थी। इसके तुरंत बाद जमीयत उलेमा ए हिंद Supreme Court पहुंच गया था। सुन्नी मुस्लिम उलेमाओं के संगठन ने Supreme Court से निवेदन किया था कि वो पुजारी महासंघ की याचिका पर सुनवाई ना करें। जमीयत का कहना था कि अयोध्या के फैसले के बाद अगर Supreme Court इस याचिका पर नोटिस जारी करता है तो इससे मुस्लिम समुदाय में डर का माहौल पैदा हो जाएगा। हालांकि इस याचिका को अब तक सूचीबद्ध नहीं किया जा सका है।